Hello everyone, I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। सो, दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे टॉप टेन वर्ड्स जो आज के द हिंदू न्यूज़पेपर से लिए गए हैं। ये सभी जो वर्ड्स रहेंगे आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल रहेंगे। जिस भी एग्जाम में आपके English पूछी जाती है उसमें आपके VOCAB सेक्शन के लिए या आपके वर्ड स्वैप के लिए, किसी भी सेक्शन के लिए, या फिर आपके डेली लाइफ में जो आप वर्ड्स यूज़ करते हैं आपके डेली कम्युनिकेशन स्किल के लिए भी ये हेल्पफुल रहेंगे। सो, ध्यान से वर्ड्स को देखिएगा, जिस तरह से मैं आपको बताता हूँ याद करने की कोशिश कीजिएगा। वीडियो को देखने के बाद वर्ड्स को नोट डाउन कीजिएगा और बाद में रिवाइज कीजिएगा। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट वर्ड से। फर्स्ट वर्ड इज डिसमेंटल। किसी चीज़ को समाप्त करना या किसी चीज़ को अलग-अलग कर देना, या आप जैसे आपने देखा होगा कि बॉम्ब को डिसमेंटल करना बोलते हैं, यानी बॉम्ब को अलग-अलग करना, या किसी भी मशीन को जब आप खोलकर अलग-अलग कर देते हैं उसको डिसमेंटल करना बोलते हैं। आप बोल सकते हैं टेक पार्ट। इसके सिनोनिम्स रहेंगे पुल अपार्ट, डिकंस्ट्रक्ट। कंस्ट्रक्शन का क्या मीनिंग होता है? किसी चीज़ को जब आप बनाते हैं, जैसे रोड का कंस्ट्रक्शन होता है, उसी का उल्टा deconstruct, right. Antonyms assemble. Assemble का क्या मीनिंग होता है? किसी चीज़ को जब आप जोड़ते हैं, बनाते हैं, उसे आप असेंबल बोलते हैं। Example, the mechanic dismantled the engine to repair, यानी मैकेनिक ने इंजन को डिसमेंटल किया, खोला, उसे अलग-अलग किया रिपेयर करने के लिए, ठीक। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं कोपियस। एडजेक्टिव की तरह यूज होता है। परचूर। परचूर जब कोई चीज एक प्रॉपर अमाउंट में होती है, प्रॉपर क्वांटिटी में होती है, आप उसे क्या बोलते हैं? कोपियस बोलते हैं। Synonym super abundant, plentiful. Example, she took a copious notes of the lesson, यानी उसने एक प्रॉपर नोट्स लिए लेसन के। नेक्स्ट वर्ड ग्रेट्यूटस। ग्रेट्यूटस का क्या मीनिंग होता है? निष्करण। एडजेक्टिव की तरह यूज होता है। जब कोई चीज बेवजह होती है, बिल्कुल बेवजह किसी काम को करना, उसे आप ग्रेट्यूटस बोल सकते हैं। Synonyms unwarranted, unprovoked. Antonyms justifiable. Example, the gratuitous killing of dolphin must be stopped, यानी जो एक बेवजह जो किलिंग होती है, मारा जाता है डॉल्फिन्स को। डॉल्फिन्स क्या होती हैं? फिश होती हैं। जो बेवजह फिश को मारा जाता है उसको स्टॉप करना चाहिए, वो बंद होना चाहिए। Next word is predominant. Adjective की तरह यूज होता है। सर्वाधिक। जब कोई चीज सर्वाधिक होती है, सर्वाधिक का मतलब होता है जब कोई चीज प्रॉपर मात्रा में होती है, यानी बहुत होती है, बहुत ज्यादा होती है, या फिर मेन होती है, मेन पॉइंट होता है, उसे आप प्रीडोमिनेंट बोलते हैं। जैसे आपने कई बार देखा होगा प्रीडोमिनेंट सक्सेस बोला जाता है, या कोई चीज बिल्कुल एक तरफा होती है, बहुत अच्छे से कोई चीज हम, हम करते हैं तो उसे प्रीडोमिनेंट बोलते हैं। Synonyms chief, principal. Antonyms subsidiary. The predominant colour in the painting was white. जो पेंटिंग है उसमें जो प्रीडोमिनेंट कलर है वह वाइट है, यानी जो बहुत जो मेन कलर है जिसकी अधिकता उस पेंटिंग में है वह है वाइट है।
नेक्स्ट स्टेगनेंट। स्टेगनेंट का क्या मीनिंग होता है? स्थिर होना। कोई चीज रुक जाती है किसी जगह पर उसे क्या बोलते हैं? स्टेगनेंट बोलते हैं। कोई कार्य ना करना या फिर आलसी होना उसे भी आप स्टेगनेंट बोल सकते हैं। Synonyms languish, decline. Antonyms rise. Example, because John needs money and his current salary has been stagnant for 3 years, he is looking for a new job. क्योंकि जोहन की जो मनी थी वह स्टेगनेंट हो गई थी, जो उसकी सैलरी थी वो रुक गई थी 3 इयर्स के लिए, इस वजह से वह नई जॉब ढूंढ रहा था, फाइंड कर रहा था। नेक्स्ट वर्ड इज इफिकेशियस, एक एडजेक्टिव की तरह यूज होता है, प्रभोत्पादक, इफेक्टिव। किसी चीज को इफेक्टिव तरीके से करना, कोई भी काम यानी एक प्रभावशाली ढंग से करना, उसे आप इफिकेशियस बोल सकते हैं। Successful, effectual. Antonyms inefficacious. The treatment was not efficacious, यानी जो ट्रीटमेंट चल रहा था, जो इलाज चल रहा था, वह इफिकेशियस नहीं था, वह इफेक्टिव नहीं था, उससे कुछ भी आराम नहीं लग रहा था, इस वजह से उसे इफिकेशियस बोला गया है। नेक्स्ट वीटो, एक नाउन की तरह यूज होता है, रिजेक्शन। जब आप किसी भी चीज का रिजेक्शन करते हैं, किसी चीज का एक ऑथोराइज तरीके से जब आप रिजेक्शन करते हैं उसे वीटो बोलते हैं। Synonyms vetoing, dismissal. Antonyms approval. His casual attitude on veto infuriated her, यानी जो उसका कैजुअल एटीट्यूड था वीटो यानी एक रिजेक्शन पर, उसने उसको इन्फ्यूर-, इन्फ्यूरिएटेड कर दिया, यानी उसे गुस्सा दिला दिया। ठीक। नेक्स्ट लेमेंट, वर्ब की तरह यूज होता है, विलाप करना या फिर शोक मनाना। मौन आप इसे बोल सकते हैं, यानी जब आप किसी भी चीज का शोक मनाते हैं, विलाप करते हैं, ग्रीफ होता है, आपको कोई दुख होता है, उसे आप लेमेंट बोल सकते हैं। Synonym sorrow, wail. Antonym celebrate. He was lamenting the death on his infant daughter, वह लेमेंटिंग कर रहा था यानी शोक मना रहा था डेथ पर, किसकी? इन्फेंट डॉटर की, जो छोटी बच्ची थी उसकी डेथ पर वह शोक मना रहा था। नेक्स्ट वर्ड ग्रेट्यूटस, एडजेक्टिव की तरह यूज होता है, निशुल्क। जब कोई काम फ्री में होता है, निशुल्क कोई चीज करना, उसे क्या बोलते हैं? ग्रेट्यूटस बोलते हैं। ग्रांट्स कॉम्प्लीमेंट्री, जब आप किसी बड़ी शॉप पर जाते हैं या फिर मॉल में जाते हैं तो कई बार आपको सामान के साथ कुछ फ्री में दिया जाता है, उसे कॉम्प्लीमेंट्री बोलते हैं, वही आपका ग्रेट्यूटस होता है। Antonyms paid. Solicitors provide the form of gratuitous legal advice, जो वकील होते हैं वह प्रोवाइड कराते हैं आपको एक लीगल एडवाइस बिल्कुल फ्री में, राइट। कर्टेल वर्ब की तरह यूज होता है, घटाना, रिड्यूस करना।
किसी चीज़ को कम करना आप क्या बोलते हैं? कर्टेल बोल सकते हैं। Synonyms cut, cut down. Antonyms increase. Civil liberties were further curtailed, यानी जो सिविल लिबर्टीज थी, जो सुविधाएं थी, वह कर्टेल्ड कर दी गई हैं, घटा दी गई हैं। सो दोस्तों, आई होप कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा और सभी जो वर्ड्स हैं वो आपको ज़रूर याद हो गए होंगे। सो, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और जो चैनल पर पुरानी वीडियोज़ हैं VOCAB से रिलेटेड, आप उन वीडियोज़ को भी देख सकते हैं। Okay, thank you so much for watching this video. Bye.